नारेल की चटनी हम बना रहे हैं उसके लिए मैंने ये नारेल लिया है नारेल को मैंने बारिक वाली तरफ से कदूगस किया है हरी मिर्ची लिये है मैंने ये तीन चार कड़ी पत्ते लिये है हरे दनिय लिये है मैंने रही लिया है और ये वली हमने लाल मिर्ची लिये इस तरह और बुनीवी दाल दो चमाचली है इसके लिए हम सबसे पहले जार के अंदर नारेल डालेंगे हरी मिर्ची डालेंगे रादनिया दाहा और उसमें अब दई अट करेंगे नमक डालेंगे एक चमाच में नमक डाला है इसमें अब इसे हम ग्राइंड करेंगे अब इसे हम ग्राइंड करेंगे इसे मैं यह थोड़ा मिक्स कर रही हूँ यह चत्नी हमारे अपिस्ट्यू की है इस तरह से बने लिए चत्नी अब बस ऐसा ही रखना है हम ऐसे इस चत्नी में आप दही यूज करें इसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है चत्नी का अब इस पर हम लगाएंगे तड़का चत्ती को अब हम तड़का लगाएंगे तड़के के लिए मैंने पेन में टेल डाला है एक चमच यह मैंने राई ली है एक चमच इसे हम तड़काएंगे अच्छे से प्राई सजब औरें आपड़का रखेंगें प्राईटा साथ रकाएंगे साथ्टोत बड़का इसे लोगाएंगे यह द्सुटता है कलेड़काएंगे तड़का तड़काएंगे कि ये न पार अष्टप हाव, एक डार कि ये जा लुदा है. प्रिप्सेटें को ऑंट रिझे डिष्टें को न बुदा को ये लोकली खाई लुब मां प्रिष्टां एलागा, ये से लोगाग खारू हावागा.. तियार हो चुकिए हमारी नारेल की चट्नी